फ्रेंड अस्सलाम वालेकुम, welcome to Sana vlog. आप देख सकते हैं अभी चल रहा है दिवाली ऑफर, तो हम लोग का इस समय हम क्यों ना बनाएं एकदम मिल्क केक, एकदम मिल्क मावा की तरह। तो इसको बनाना एकदम आसान है। आप देख सकते हैं जितना ही दिखने में अच्छा लग रहा है उतना खाने में इतना स्वादिष्ट कि पूछिए मत, और वो भी कम समय में और कम सामान में आप झटपट इसको बना सकते हैं। एकदम मुँह में खुल जाने वाली ये gud ki barfi है, एकदम मस्त लगती है। तो चलिए देख लेते हैं आप दिवाली पे स्पेशल कुछ बनाने वाले हैं या नहीं। इसको तीन सामान से बनाना है, ज़्यादा कुछ इसमें लगने वाला नहीं है। हेलो फ्रेंड, अस्सलाम वालेकुम, welcome to Sana blog. आज आपकी सना एक नई रेसिपी के साथ है। वो रेसिपी कौन सी है चलिए देख लेते हैं उसको कैसे बनाते हैं। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए हम पैन चढ़ाएंगे गैस पे, उसमें मैंने एक कप लिया है पीनट। तो आप देख सकते हैं, तो आपको ज़्यादा बढ़ाना क्वांटिटी में तो ज़्यादा बढ़ा सकते हैं। मैंने एक कप भर के लिया है। अच्छे से उसको रोस्ट करना है फ्रेंड, जब तक रोस्ट करना है जब तक ताकि इसका अच्छे से छिलका उतर ना जाए। तो ये देखिए मैंने चेक करके आपको दिखा रही हूँ। तो एक आप मत देखिए, दो तीन ठो देखिए, ताकि कभी होता है एक हो जाता है दूसरा नहीं होता है। तो मैं सारा इसका छिलका चटक लिया है। अब बढ़िया से हमारी मूंगफली भून गई है। अब हम एक कॉटन कपड़ा लेंगे, उस पर अच्छे से फैलाएंगे, हल्का सा उसको ठंडा होने देंगे। अब इसको लेने के बाद हल्का सा रफ करेंगे। आप देख रहे हैं जैसे मैं आपको रफ कर रही हूँ, बहुत आसान तरीका है। ऐसे आप करेंगे ना आपका सारा छिलका निकल जाएगा। तो ये देखिए निकल गया ना। थोड़ा मोड़ा अगर बचा है तो आप फिर वही वाला स्टेप करिए जैसे मैंने किया है। करने के बाद एक कप छलनी ले लीजिए, ऐसे ही कोई पूड़ी छानने वाला या कुछ भी, आप ऐसे करके उसको अच्छे से छानेंगे ना, अच्छे से पूरा इसका छिलका निकल जाएगा फ्रेंड। तो ये देखिए हमारा सारा निकल गया है छिलका। अब हम इसको जो बचा है उसको भी रगड़ देंगे और उसका दाना हम रगड़ देंगे कि एक से दो भाग में हो जाए। अगर आपके पास गिलास हो या कटोरी हो तो आप इसको लेके अच्छे से दबाएंगे तो ये दो भाग में डिवाइड हो जाएगा। तो हमारा देखिए बादाम एक तरफ हम कर देंगे, हमारा हो गया उसका काम। अब हम पैन चढ़ाएंगे, उसमें लेंगे गुड़। तो गुड़ ये फ्रेंड वजन में ढाई सौ ग्राम है और इसको मैंने अच्छे से कूट लिया है। आप चाहे तो ग्रेट भी कर सकते हैं। तो ऐसे करने से एक फ़ायदा होता है, जल्दी मेल्ट होता है और नीचे से जलता नहीं है। इसमें मैंने दो चम्मच पानी ऐड किया है फ्रेंड, ज़्यादा नहीं किया है। हाँ फ्रेंड, दो चम्मच पानी, ज़्यादा नहीं, इससे थोड़ा सा नीचे लगेगा नहीं क्योंकि गुड़ का चीज़ है तो लग ही जाता है। तो इसीलिए हमें एकदम हाई फ्लेम पे नहीं रखना है, स्लो फ्लेम पे रखना है। तो आप देख सकते हैं ऐसे करते हुए ज़्यादा देर नहीं लगेगा, एक मिनट में ये मेल्ट होने लगता है और हमारा इसका चाशनी या पाक बनाना एकदम आसान होता है। तो फ्रेंड इसकी आप कोई भी बर्फ़ी या पट्टी या कुछ भी आप बनाएंगे ना तो लॉन्ग टाइम चलती भी है और खाने में इतनी ज़बरदस्त लगती है कि पूछिए मत, स्वादिष्ट एकदम। तो ये देखिए अब हम इसमें डालेंगे एक पिंच खाने वाला सोडा। हाँ फ्रेंड, ये इसको डालने का ये फ़ायदा है कि ये कलर बहुत अच्छा आता है इसका और ये कालापन नहीं होता है और खाने में इतनी ज़्यादा स्वादिष्ट होती है और दिखने में भी अच्छी होती है।
तो आप इसको ज़रूर डालिए क्योंकि हलवाई लोग ऐसे डालते हैं, इससे इसका कलर काला नहीं पड़ता है। तो ये देख रहे हैं, उसको डालते ही कलर इसका काफ़ी डिफरेंट हो गया है, चेंज हो गया है। आप देख सकते हैं आपके सामने मैंने डाला है। अब मैं इसमें डालूँगी खुरचन। तो फ्रेंड हाँ मैं खुरचन की बात कर रही हूँ, जो घी से निकालते हैं, जो खुरचन होता है आखिरी में बचता है, उसमें मेरा एक कटोरी बचा हुआ था, छोटी कटोरी से मैंने उसको ऐड किया है। और ये हमारा भुना हुआ बादाम है, इसको ऐड करना है। और गुड़, तीन चीज़ों से आपको मिला के ये मिठाई बनानी है। बहुत ज़बरदस्त मिठाई बनती है फ्रेंड, एक बार आप ज़रूर ट्राई करिएगा मेरे कहने पे। खाने में इतनी अच्छी लगती है, आपको लगेगा आप मिल्क केक खा रहे हैं, इतनी स्वादिष्ट लगती है। तो ऐसे करके इसको अच्छे से चला लेना है। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच देसी घी। इसको इसलिए डाल रहे हैं ताकि हमारा अच्छे से माइंड हो जाए और अच्छा से ये पैन छोड़ दे। हाँ तो आप समझ सकते हैं, इसको अच्छे से छोड़ देगा तो काफ़ी अच्छा रहेगा। अब हम लेंगे इलायची पाउडर, इससे फ्लेवर काफ़ी अच्छा आता है, खाने की मिठाई की खुशबू में चार चाँद लगा देता है, आप समझ सकते हैं। तो इसको आखिरी में आप डालिए फ्रेंड, क्योंकि मैं आखिरी में डालती हूँ, इससे खुशबू अच्छी लगती है और लंबे समय तक रहती है। आप शुरू में डालेंगे तो इसको खुशबू उड़ जाती है। उसको थोड़ा देर के लिए ठंडा होने देंगे, एक कंटेनर लेंगे और उसमें हम थोड़ा सा तेल ग्रीस करेंगे फ्रेंड। तेल ग्रीस करने के बाद इसको अच्छे से हम जो हमारी मिठाई जो बना है मिश्रण, उसको हम अच्छे से सेट करेंगे। ये देखिए हम सारा इसमें डाल देंगे और कोई भी आप कलछी या पलटा ले लीजिए, चम्मच लीजिए, उसे अच्छे से सेट कर दीजिए ताकि हमारा मिठाई अच्छे से सेट हो जाए। ये देखिए बराबर करना है एकदम, कहीं से ऊँचा नीचा ना रहे। तो ऐसे अच्छे से सेट करने के बाद इसको फ्रीज़र में रख देना। ये देखिए हमारा अच्छे से ये सेट हो गया। अब हम फ्रीज़र में कम से कम, ज़्यादा नहीं, फ्रीज़र में नहीं रखना है, फ्रिज के नीचे रखना है दस मिनट के लिए। इतने में हमारी फ्रेंड ये बर्फ़ी अच्छे से जम जाती है। आप काटते हुए देख रहे हैं कि हमारा कितना बढ़िया से हमारा मिठाई ये वाली कट रही है बर्फ़ी, कि पूछिए मत। तो फ्रेंड जैसे ये कट रही है वैसे खाने में बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। आप जिस दिन बनाएंगे उसी दिन ये ख़त्म हो जाएगी, इतनी ज़्यादा ज़बरदस्त लगती है। क्योंकि ये तीन फ्लेवर तीनों अच्छा है, गुड़ का भी फ्लेवर अच्छा होता है, बादाम भी अच्छा होता है और जो खुरचन है वो तो मावा का काम करता है। आप समझ सकते हैं, आप देख रहे हैं ना, जितना दिखने में अच्छा है उतना खाने में मस्त लगता है। तो कम सामान में और कम समय में दिवाली पे हम क्यों ना बनाएं। तो मैं आपको दिखा रही हूँ, पूरा तोड़ के मैं आपको दिखाऊंगी, इतना मुलायम मुँह में खुल जाने वाला। तो आप इसको स्टोर भी कर सकते हैं एक महीने के लिए। तो आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी, इंशाअल्लाह अच्छी लगी हो मिठाई की, तो प्लीज़ चैनल को लाइक कमेंट सब्सक्राइब करेंगे करिएगा। तो मैं अपने बच्चों को टेस्ट कराने के लिए ले जा रही हूँ, उन लोग को तो काफ़ी अच्छा लगा। तब तक मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।